तो S will be 0, 6 6 जा 36, कैरी 3, 36। तो इन सब का जोड़ करोगे तो ये हो गया, एक डब्बा बनाते हैं ऐसे 1 2 3 4 5, ठीक है। 120 नंबर्स में 1 जो है एफर्ट आपका लगेगा समझने में। मैं जो बोलूंगा उसको प्रोसेस तो आपको करना पड़ेगा ना, जब तक प्रोसेस नहीं करोगे तो कैसे बात समझ में आएगी। बिल्कुल फंडामेंटल बातें इस्तेमाल करेंगे इस टॉपिक में, है ना। पहला क्वेश्चन जिसके थ्रू अपन बातें सीख रहे हैं वो है फाइंड द सम, समझना बात को, find the sum of all the numbers, all the numbers which are made by, which are made by using the digits, है ना। डिजिट्स कौन से हैं? डिजिट्स हैं आपके 1 comma 2 comma 3 comma 4 comma 5, और इन डिजिट्स का यूज करना है आपको एग्जैक्टली वंस, एक बार, पक्का एक बार, सिर्फ एक बार, ठीक है। सवाल हमारे सामने है 1 2 3 4 5 का इस्तेमाल करके हमारे पास 5 फैक्टोरियल नंबर्स बनते हैं, है ना। 5 फैक्टोरियल बोले तो 120। उन 120 नंबर्स का सम हम कैसे निकालेंगे, ये सवाल है, ठीक है। तो इस सवाल को देखिए मैं सोल्व करता हूं जरा, आप बस देखें आप, और इसको सोल्व भी देखिए कितने तरीकों से किया जाता है, आप ध्यान दें। मैं आपको हर पॉसिबल थिंकिंग प्रोसेस बताने का प्रयास करता हूं, है ना। मैंने कहा जो 120 नंबर बन रहे हैं उनमें सबसे छोटा नंबर ये वाला होगा, होगा। इससे जस्ट बड़ा कौन सा होगा? इससे जस्ट बड़ा नंबर देखोगे तो बचपन में करते थे ना वो, ऐसे करके नंबर बनाते थे, ये ऐसे, ये वाला होगा, ठीक। इससे जस्ट बड़ा कौन सा होगा? फिर तीसरे डिजिट पे हरकत होनी चालू हो जाएगी, 4 3 5, ऐसे करके, ठीक। ऐसे करते करते वन ट्वेंटियथवां नंबर, सबसे बड़ा नंबर ये होगा, ठीक है। ये एपी नहीं बन रहा है, मगर इसके डिजिट्स कहीं ना कहीं एपी में हैं, तो कहीं ना कहीं एपी वाला फ्लेवर क्या पता इसमें हो। इस बात के लिए मैंने इसको क्या कर दिया, पलटी कर दिया। जब आप इस सीरीज को पलटी करते हो, और मैंने आपको बताया था कि सीक्वेंस की जो शुरुआत हुई है ना, वो पलटी करने से ही हुई थी, है ना। इससे जस्ट छोटा नंबर कौन सा होगा जी?
5 4 3 1 2, और इससे छोटा कौन सा होगा? 2 3 1 होगा। और लास्ट में देखो फिर ये आ गया 1 2 3 4 5, ठीक है। और मैंने कहा चलो जोड़ देते हैं इन दोनों को। जब हम इन तो, दोनों को जोड़ेंगे तो एस और एस हो गया टू एस, इनको जोड़ेंगे तो 6 6 6 6 6, ओ my God, 6 6 6 6 6 6 6 6 6 6, ऐसा करते हुए तो हो गया खत्म, क्वेश्चन हो गया सॉल्व। ये आ गया है कितनी बारी 6 6 6 6 आया है, 120 टाइम्स आया है, है ना। तो S will be equal to 6 6 6 6 6 into 120 divide by 2, ठीक है। तो 2 को यहां से काटेंगे तो 60 हो गया, ठीक है, 60 हो गया, ठीक है जी। तो S will be 0, 6 6 जा 36, कैरी 3, 36, 3 कैरी 39, कैरी 3, फिर, फिर 36 3 39, 39, 39, ये हो गया हमारा आंसर। तो वो जो 120 नंबर्स होंगे उनका जोड़ आपके सामने है, निकाला जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये लग पाया मेथड क्योंकि, क्योंकि डिजिट एपी में थे तो डिफरेंस इनका सेम था, इस चक्कर में ये सेम आता गया, छह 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 छह। समझ में आ रही, आ रही कि नहीं आ रही बात? अगर मैं यहां पे 5 की जगह 7 कर दूं और कहूं अब जो नंबर बनेंगे उनका जोड़ बताइए, ये मेथड फ्लॉप हो जाएगा, ये मेथड फ्लॉप हो जाएगा तुरंत, क्योंकि इन दोनों का जोड़, इन दोनों का जोड़, इन दोनों का जोड़ सेम नहीं आ रहा होगा। इसमें करके देख सकते हो आप। फिर हमें कोई और मेथड के बारे में सोचना होगा। समझ आ रही है क्या कह रहा हूं मैं आपको? बहुत ही सिंपल सिमेट्रिक प्रॉब्लम थी तो सिंपल तरीका भी यहाँ पे लगा लिया है हम लोगों ने, ठीक है। एक और मस्त तरीका बताता हूं आपको, एवरग्रीन तरीका, एवरग्रीन मेथड नंबर 2, एवरग्रीन तरीका, बचपन वाला तरीका। बचपन वाला प्यार गाना भी आया था ना एक, सुना था तुम लोगों ने? तो सुना? क्यों मजाक कर रहे हो? अच्छा नहीं सुना। तो ऐसे करके 1 2 3 4 5, बचपन में कैसे करते थे अपन? मास्टर जी बोलते थे ऐसे लिख लो, बोलो ऐसे करो, जोड़ दो, ऐसे नहीं करते थे अपन, ऐसे करते थे। तो 1 2 3 4 5, यहाँ पे फिर कुछ कुछ आ रहा है, चलो लिख देते हैं 1 2 3 5 4, है ना, ये लिख दिए सारे के सारे लिख दिए हैं 5 4 3 2 1, ठीक है। कितने नंबर लिखे?
120 लिखे, ठीक है। मैं ये कह रहा हूं कि आइए इनको जोड़ देते हैं, और मैं ये कह रहा हूं कि जो 120 नंबर्स हैं उन 120 नंबर्स को बनाने के लिए 1 2 3 4 5 का बराबर कंट्रीब्यूशन पीछे रहा है। तो 5 से डिवाइड कर दो इसको, 120 बाय 5 कर दो आप, कितना हो गया 24 टाइम्स पीछे वाला डिजिट 1 रहा है, 24 टाइम्स 2, 24 टाइम्स 3, 24 टाइम्स 4, 24 टाइम्स 5। तो इन सबका जोड़ करोगे तो ये हो गया 24 into one plus 24 into two plus 24 into three plus 24 into four plus 24 into five। तो कुल मिला के ये कहना चाहता है 24 into one plus two plus three plus four plus five, five one six six twelve और थ्री फिफ्टीन। फिफ्टीन को 24 से मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, छह कैरी हो गई, फिफ्टीन टू जा थर्टी और छह कैरी कितनी होगी 360। तो इन सबका जोड़ 360 हो गया। ऐसे जो 36 कैरी कभी ली है जीवन में आपने? 36 कैरी ले ली, 36 कैरी क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। मैं कह रहा हूं कि इनका जोड़ भी तो 360 ही आएगा। क्यों? क्योंकि ये वाला कोई प्लेस अलग से थोड़ी टप टपक के आया है, वही प्लेस, मतलब ये प्लेस पे भी वही रिपीटेशन हो रही होगी। तो अगर 360 में मैं 36 को जोड़ दूं, 693 हो गया, तो यहां पे 6 आ गया। अब की बार कैरी कितनी आ गई 39। अब 360 में जब मैंने 39 जोड़ा तो 9 और फिर 39 कैरी आ गई, यहां 9 फिर 39 कैरी यहां पे भी आएगी, फिर 9 फिर 39, अ, 39 कैरी यहां पे भी आएगी। कितनी कैरी आएगी 39। तो ये आपका हो गया आंसर। ठीक लिखा क्या मैंने? देखो इसका 6, इसका 9, इसका 9, एक 9, हाँ इसका 39। समझ आ रही है बात? वही आंसर है, <coughs> आना भी था वही आंसर। तो ये यार यहाँ पे दूसरा तरीका, इससे तो मतलब कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर लो चाहे। अरे समझ में आ रही है क्या? समझ आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे कोई ऐसा नहीं है सीन की डिजिट एपी में ही होने चाहिए, ऐसा कोई सीन तो है ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका मेथड नंबर 2 हो गया, बचपन वाला तरीका जो आपका लगेगा ही लगेगा भाई, ठीक है। आपको लगाना आना चाहिए, ये आपको धोखा नहीं देके जाएगा। आप इसको एक और नाइन आ रहा है, यहाँ पे कितने नाइन आ रहे हैं भाई, पीछे चार नाइन आ रहे हैं। अच्छा यहाँ, अच्छा कुछ लिख दिया मैंने, देखो यहाँ पे जीरो आ गया, यहाँ का छह, फिर यहाँ का नाइन, फिर यहाँ का नाइन आ गया, हाँ तो यहाँ का एक नाइन और आ गया, बिल्कुल ठीक है, <laughs> थ्री नाइनटी नाइन आ गया, हाँ एक नाइन और आएगा, ठीक है। समझ में आ रही है बात? एक और मेथड बता देते हैं आपको। ये एक मेथड अगर आपको समझ में आ गया है तो एक दूसरा मतलब तीसरा मेथड बता देते हैं, ठीक है। आप लोगों ने क्लास नंबर सिक्स में सीखा होगा, मुझे याद आ रहा है कि फेस वैल्यू प्लेस वैल्यू क्या होती है। एक नंबर दे देते थे ऐसे करके, है ना, और आपने कभी ऐसे लिखा है फोर, किताबों में लिखा होता है ऐसे थर्टी, अब तो याद आ रहा होगा कुछ, है ना। ऐसे एक नंबर का क्वेश्चन आता था कि find the place value of three in two thirty four, तो बोल देते थे थर्टी। हिंदी मीडियम से जिन्होंने पढ़ा होगा तो वो ऐसे बोलते थे तीन का स्थानीय मान बताइए, थर्टी, ऐसे करके। एक शब्द आता था प्रसारित संकेतन, टू थर्टी फोर को प्रसारित संकेतन में लिखिए, तो ऐसे लिखते थे टू थर्टी फोर को प्रसारित संकेतन में बच्चे two hundred plus thirty plus four, ठीक है, है ना? इनकी प्लेस वैल्यूज के जोड़ में लिख दिया हम लोगों ने। स्थानीय मान मतलब एक स्थान का क्या मान है, क्या उस स्थान की वैल्यू क्या है, इस स्थान पे तीन के आने की इंपॉर्टेंस तीस के बराबर है जी, दिख रहा है तीन। फेस वैल्यू इसकी थ्री जरूर है मगर इसकी प्लेस वैल्यू थर्टी के बराबर है। इस प्लेस की इंपॉर्टेंस है, फेस की तो थ्री है भैया, इस प्लेस की इंपॉर्टेंस कितनी, यही तीन अगर यहां होता तो और बड़ी इंपॉर्टेंस हो जाती। सो प्लेस की अपनी इंपॉर्टेंस होती है, फेस की अपनी इंपॉर्टेंस होती है ना। जीवन में भी तो ऐसे ही होता है, शकल की अपनी इंपॉर्टेंस और कुर्सी की अपनी इंपॉर्टेंस नहीं होती है। तो वही कहानी यहाँ पे भी हो रही है, प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू का गेम है। तो प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू का ये कॉन्सेप्ट जब हम बचपन में पढ़ रहे थे तो च-, दिमाग में कुछ चल तो रहा होता था उस समय पे कि क्यों ये पढ़ रहे हैं अपन, इस्तेमाल काहे को करेंगे इसका। आज इसका इस्तेमाल करके थोड़ा दिखा देता हूं आपको। हम नंबर बना रहे हैं वन टू थ्री फोर फाइव से वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी नंबर्स बना रहे हैं और हम उनका जोड़ करने जा रहे हैं, ठीक है। <coughs> ध्यान से सुनना, मैं जो सोच रहा हूं, उन एक सौ बीस नंबर्स में वन कई बार तो, कई बार तो वो इस पोजीशन पे रहा होगा। चलो डब्बा बनाते हैं, कई दिन हो गए डब्बा बनाए हुए, एक डब्बा बनाते हैं ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। वन ट्वेंटी नंबर्स में वन जो है चौबीस दफे इधर रहा होगा, और वन चौबीस दफे इधर, चौबीस दफे इधर, ट्वेंटी फोर टाइम्स इधर, ट्वेंटी फोर टाइम्स इधर रहा होगा। वन, वन की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो जब जोड़ आया है, सारे नंबर्स का जो जोड़ आया होगा, उस जोड़ में वन का कंट्रीब्यूशन कितना है? वन का कंट्रीब्यूशन जब यहां आया है तो ट्वेंटी फोर के बराबर है, जब यहां आया है तो ट्वेंटी फोर इंटू टेन के बराबर है, और जब यहां आया है तो ट्वेंटी फोर इंटू टेन स्क्वायर के बराबर है, यहां आया है तो ट्वेंटी फोर इंटू टेन क्यूब के बराबर है, यहां आया है ट्वेंटी फोर इंटू टेन की पावर फोर के बराबर है। पूरे जोड़ में वन का कंट्रीब्यूशन इतना है इंटू वन। यस और नो? यस और नो? पूरे जोड़ में टू का कंट्रीब्यूशन इतना है, क्योंकि टू और वन में क्या फर्क है? वो डबल कंट्रीब्यूशन देता है, प्लेसेस तो वही है सर। अरे समझ में आ रही कि नहीं आ रही? टू ट्वेंटी फोर टाइम्स यहां पे आया है तो two into twenty four, twenty into twenty four, मतलब two into ten, twenty into twenty four. अरे समझ में आ रही है क्या? इन सबके कॉन्ट्रीब्यूशंस को जोड़ दें तो पूरा जोड़ बन जाएगा। तो कहने का मतलब यह है कि सर जी अगर मैं ये कर दूं तो आंसर आ जाएगा। <coughs> भाई ये क्या है? ये this into one plus this into two plus this into three plus this into four plus this into five ही तो है। <coughs> सहमत हो इस बात से आप? इस बात से आपको सहमत होना पड़ेगा, आप कुछ कर भी नहीं सकते। ये वैल्यू कितनी है? फिफ्टीन। ये फिफ्टीन कुछ किया था कहीं पे मैंने, किया था ना, फिफ्टीन ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई हो रहा है, ट्वेंटी फोर से फिफ्टीन मल्टीप्लाई हो रहा है, और है ना, और उसके बाद देखो ये आ गया वन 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 वन, पांच बार बना गया। तो ये थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी को यहां से करोगे तो जीरो, थर्टी सिक्स कैरी, फिर थ्री सिक्सटी, थर्टी सिक्स कैरी, तो फिर कितना आ गया सिक्स, और फिर वो नाइन वाली कहानी चालू हो जाएगी, यही आंसर आएगा। <coughs> समझ पा रहे हो क्या इस बात को आप? यहां पे ये जो एक्सप्रेशन है, इस एक्सप्रेशन को समझ लोगे तो गेम खत्म। ये पूरी एक्सप्रेशन जो लिखी है मैंने, ठीक है ना, ना समझ में आ रही बात आपको? तो ये एक्सप्रेशन अपन ने समझी है प्लेस वैल्यू की इंपॉर्टेंस यहां पे समझते हुए, और अपने सब नंबर्स का जोड़ निकाल दिया। सोच क्या रही है ये जोड़ निकालने के पीछे, वो मैंने आपके साथ शेयर कर ली। मुझे लगता है मैंने समझाने की ठीक कोशिश की है, अगर आपने समझा होगा तो एफर्ट आपका लगेगा समझने में।
मैं जो बोलूँगा उसको प्रोसेस तो आपको करना पड़ेगा ना, जब तक प्रोसेस नहीं करोगे तो कैसे बात समझ में आएगी। ठीक है, तो तीन मेथड्स आपके बता दिए हैं, जहाँ जो इस्तेमाल हो, जो आपका मन करे इस्तेमाल करने का, आ, वो कर ले। मेथड नंबर वन के लूप होल्स हैं, ये तभी इस्तेमाल में आता जब डिजिट्स एपी में हो, है ना, और कोई डिजिट जीरो ना हो, है ना, है ना। मेथड टू और थ्री स्मार्टली इस्तेमाल करोगे, आप पे डिपेंड करता है आप कितना दम लगा के इस्तेमाल करते हो, कोई भी प्रॉब्लम क्रैक कर सकते हो। ठीक है, लिखो पहले तो इसको, हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है सीन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि मैंने डिजिट्स ले लिए जीरो, ध्यान से देखना, zero two two three and six. Next question बड़ा मजेदार है, इसमें जीरो भी ले लिए और अलाइक भी ले लिए। अब सोचो कि इनसे जो नंबर्स बनेंगे उनका जोड़ क्या होगा। पहले तो बताओ इनसे नंबर्स कितने बनेंगे। इनसे नंबर बनेंगे कितने बनेंगे? ये क्या कहा कि एग्जैक्टली वंस इनको यूज करना। अच्छा, find the sum of all the numbers. अच्छा, यहाँ पे मैं स्टेटमेंट क्या बोल रहा हूँ, find the sum of all the five digit numbers, या फाइव डिजिट नंबर्स के सम की बात कर रहे हैं अपन। Find the sum of all the five digit numbers, five digit numbers की बात कर रहे हैं, तो कितने फाइव डिजिट नंबर्स कितने बनेंगे? फाइव डिजिट नंबर सिक्सटी कैसे बनेंगे? क्या ये इसको आप एक फाइव डिजिट नंबर मानते हो क्या? फाइव डिजिट नंबर्स कितने बनेंगे? सबसे पहले तो ये कि नंबर्स कितने बनेंगे, फिर उनके जोड़ की बात करेंगे, है ना। सवाल क्या है, find the sum of all the five digit numbers which are made by using the digits these exactly once. एक एक बार इस्तेमाल करना है इन डिजिट्स को जो भी दिए हुए हैं आपको, है ना। और, अ, फाइव डिजिट नंबर्स जो बनेंगे उनका जोड़ निकालना है। तो सबसे पहले तो टोटल नंबर्स कितने बनेंगे वो सोचना होगा भाई। टोटल नंबर्स, टोटल नंबर्स देखिए मैं कह रहा हूं ये मेरा है पांच डब्बे, एक डब्बा, दो डब्बा, तीन डब्बा, चार डब्बा, पांच डब्बे। मैं कह रहा हूं जीरो जब आगे आएगी तो चार डिजिट के नंबर बन जाएंगे। जीरो आगे आए या कहीं आए, टोटल इनको परम्यूट करेंगे तो तरीके आएंगे five factorial upon two factorial बोले तो सिक्सटी। अब उन सिक्सटी तरीकों में जब जीरो आगे रही होगी, जीरो को फिक्स कर दिया, जीरो आगे रही होगी तो ये चार लोग, चार लोग घूम रहे होंगे इतने तरीकों से, ट्वेल्व तरीकों से। तो टोटल फाइव डिजिट जो नंबर्स बनेंगे, यार तो सिंपल Permutation, ये, ये अपने आप में एक प्रॉब्लम है, टोटल फाइव डिजिट कितने नंबर बनेंगे, ठीक है। तो टोटल फाइव डिजिट के जो नंबर्स बनेंगे, टोटल फाइव डिजिट के जो नंबर्स बनेंगे वो सिक्सटी माइनस ट्वेल्व फोर्टी एट बनेंगे। पहले तो ये समझना है हमको, इन फोर्टी एट नंबर्स का जोड़ बताना है। बताएं कैसे बताएं, फाइव डिजिट के नंबर बन रहे हैं और हमको बनाना है जोड़। तो अभी मैंने सिक्स पे पूरा फोकस डाल दिया। मैंने कहा कि यार ये जो सिक्स है ना, सिक्स, ये सिक्स यहां पे कितनी बार आया है, यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे कितनी कितनी बार आया है, आइए जांच लेते हैं। सिक्स यहां पे कितनी बार आया होगा, इन, इन जगहों पे कितनी बार आया होगा, आइए जांच लेते हैं। ध्यान से सुनना। यहां सिक्स कितनी बार आया है, ये बात कुछ यूं समझते हैं कि यहां सिक्स फिक्स कर दो तो कितने नंबर आगे बन सकते हैं और चार डिजिट के। सिक्स फिक्स कर दिया, चार लोग दो अलाइक, तो फोर फैक्टोरियल बाय मतलब ट्वेल्व, ट्वेल्व नंबर्स ऐसे होंगे जिनमें सिक्स यहां पे आया होगा। सिक्स यहां पे आया होगा आपका, यहां पे सिक्स आया है ट्वेल्व टाइम्स, यहां पे सिक्स आया है twelve times. All right, no problem. ठीक, समझ में आ रही बात आपको? अब मैं एक बात कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं यहां सिक्स उतनी ही बार आया है जितनी बार यहां पे आया होगा।
टोटल नंबर कितने हैं मेरे पास? 48, 48 नंबर। 48 नंबर में से 12 माइनस कर दो, बच गए कितने? उन 36 में यहां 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 और यहां 6 बराबर बराबर बार आया है, तो 36 डिवाइड बाय 4 9, तो यहां 6 9 टाइम्स आया है। इंटरेस्टिंग बात हो गई, यहां ज्यादा बार और यहां कम बार, ये भी एक इंटरेस्टिंग बात है सोचने वाली। पूरा प्रॉब्लम खोल रहे हैं अपन भाई, बात को फील करोगे तो बहुत कुछ फील हो जाएगा, है ना। आप सोच रहे होगे कब फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग पढ़ते थे, है ना, अब कुछ और ही पढ़ रहे हैं, है ना। तो हम एक ठीक लेवल पे आ चुके हैं, ठीक क्या लेवल, मतलब इससे ऊपर क्या ही होगा, और 9 टाइम टाइम्स बढ़िया लेवल पे आ चुके हैं अपन। अभी जो हम सोच रहे हैं वो क्वालिटी सोच रहे हैं, क्वालिटी थिंकिंग है यहाँ पे पूरी। 9 टाइम 6 यहाँ पे 12 बार यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे क्योंकि 0 बोल रही है मैं नहीं आऊंगी, तो उसकी जगह पे 2 2 3 6 बेचारे बार बार आ रहे होंगे, इसलिए ज्यादा बार वहां पे आया है। 0 यहां बोल रही है मैं तुम्हारा हाथ बंटवाऊंगी, मगर यहां 0 बोल रही नहीं मैं हाथ नहीं बंटवाऊंगी, तो ये डिजिट्स ज्यादा बारी यहां पे आ रहे हैं। समझ में आ रही है बात आपको? अरे समझ में आ रही है क्या? <coughs> इस, इसलिए ज्यादा बार वहां पे है, आ रहा है 6 12 टाइम्स। ये बात अपने को समझ में आ रही है? Yes no. अब 6 का सम में कंट्रीब्यूशन कितना है, 6 का सम में कंट्रीब्यूशन कितना है पता है? 9 बारी यहां पे आया ना, तो 9 इंटू 6 इंटू 1, यहां पे 9 into 6 into 10 into 10 square, sorry है ना, प्लस 10 स्क्वायर प्लस 10, ठीक। और ये वाले का कंट्रीब्यूशन कितना है? 12 इंटू 6 इंटू 10 की पावर 4। ऐसा कोई सीन बन गया। बच्चे का कंट्रीब्यूशन समझ में आ रहा है आपको? ध्यान से चलना पड़ेगा। 3 का कंट्रीब्यूशन भी बिल्कुल सेम तरीके से गेम है। सबका ना टू अलाइक है भाई, टू और टेंशन में ऐसे नहीं, सबका नहीं, ध्यान से करेंगे अपन सवाल सॉल्व। टू अलाइक है देखो भाई, दो टू अलाइक पड़े हुए हैं अपने पास, सबका तो ऐसे मैं इतना जल्दी नहीं बोल सकता। पी एंड सी की एक कहावत है, पी एंड सी करने वाले स्टूडेंट्स हमेशा ऐसे बोलते हैं, करके फिर वापस सोचते हैं गलत तो नहीं कर दिया, फिर बताते हैं आगे वाली बात, है ना। पी एंड सी के स्टूडेंट जो होते हैं, आज भी मैं IT का क्वेश्चन सोल्व करता हूँ तो पहले कर लेता हूँ उसको, और साथ में तो ये भी चलता रहता है, पैरेलल थॉट चलते हैं, करने वाला थॉट और एक ये वाला थॉट, गलती ना हो जाए, गलती ना हो जाए, गलती ना हो जाए, गलती ना हो जाए, ऐसे ऐसे करके फिर वो क्वेश्चन ठीक होता है, ठीक है। <clears throat> तो हाँ, थ्री का अगर सीन करें अपन तो यहाँ पे थ्री का कंट्रीब्यूशन, ये सिक्स का कंट्रीब्यूशन, चलो इंडिविजुअल लिखते हैं, ये हो गया प्लस थ्री का कंट्रीब्यूशन जी नाइन इंटू थ्री इंटू ये वाली ब्रैकेट है ना, देख लेना भाई, बातें समझ में आ रही होंगी आपको, ठीक है, है ना, प्लस ट्वेल्व इंटू थ्री ये त-, अच्छा जीरो का कंट्रीब्यूशन में जीरो अगर आ गया तो फिर कोई टेंशन ही नहीं, जीरो के कंट्रीब्यूशन की तो टेंशन ही नहीं लेनी अपने को, जीरो का कंट्रीब्यूशन तो जीरो होता है, जीरो की face value zero, place value zero, zero zero है, ठीक है। अब अपने को टू का देखना है, ठीक है, अब टू की, टू की स्टडी करते हैं अपन, तो टू की स्टडी कर लेते हैं अपन, <clears throat> चलो यहां कर लेते हैं टू की स्टडी। हमारे पास है पांच डिजिट के नंबर्स, है ना, टू का क्या रहा है कंट्रीब्यूशन, है ना, क्योंकि दो टू हैं भाई, है ना, टू दो हैं, अब ये हमें समझना है, टू दो हैं, है ना। <clears throat> अपन तो मुद्दे को पकड़ते हैं, मुद्दा ये है दो रहे होंगे, इन जगहों पे कितने टू आए, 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 बात साफ है, यही देखना है ना अपने को। तो अब मुझे एक बात बताओ, टोटल नंबर कितने हैं? फोर्टी एट, तो बारह नंबरों में तो छह आ गया यहां पे ट्वेल्व नंबर्स पे तो, और ट्वेल्व नंबर्स पे थ्री आ गया, तो ट्वेंटी फोर में तो थ्री और सिक्स आ गए, forty eight minus twenty four, twenty four बच गए, उनमें कौन आया पहली जगह पे? टू। चलो तो टू यहां पे आया है ट्वेंटी फोर टाइम्स, ओके जी। अब यहां पे देख लेते हैं, नाइन टाइम्स तो यहां पे से छह आया, नाइन टाइम्स यहां पे थ्री आया, नाइन और नाइन एटीन टाइम्स। अब जीरो यहां पे कितनी बार आया ये भी चेक करना है। जीरो यहां जीरो फिक्स कर दो, छह के साथ जीरो फिक्स कर दिया, छह के साथ जीरो फिक्स कर दिया यहां पे, तो ये तीन आगे कितनी जगह सर्कुलेट, कितनी बार सर्कुलेट कर सकते हैं? Three factorial by two factorial, तीन, तीन तरीकों से सर्कुलेट कर सकते हैं। तो यहां जीरो छह के साथ, छह के साथ यहां जीरो तीन दफे आया है। अरे समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तीन के साथ यहां पे जीरो तीन दफे आया है। अरे समझ में आ रही मैं क्या कह रहा हूं? मैंने ये तो पता लगा लिया टू यहां पे कितनी बार आया है, टू यहां पे आया है, टू यहां पे आया है ट्वेंटी फोर टाइम्स। अब मैं यहां पे टू देखना चाह रहा हूं, तो छह यहाँ पे नाइन टाइम्स आया, थ्री यहाँ पे आया नाइन टाइम्स, एटीन टाइम्स, जीरो यहाँ कितनी बार आया पता नहीं। तो एक और तरीका है इसको सोचने का, जीरो यहाँ पे फिक्स कर दूं और इनको घुमा दो आप, पता चल जाएगा जीरो कितनी बार आया यहाँ पे। तो इनको जब घुमाओगे तो four factorial twenty four divide by two factorial कितना हो गया, ट्वेल्व। तो मैं कह रहा हूं ट्वेल्व टाइम्स यहाँ पे जीरो आया। किसी को आपत्ति है क्या इस बात में? यहाँ पे जीरो कितनी बार आया, ट्वेल्व टाइम्स आया है, है ना। कारण उसका है मैंने जीरो फिक्स कर दिया और घुमा दिया, पता लग गया जीरो कितनी बार आया यहाँ पे। तो जीरो ट्वेल्व टाइम्स आया, तो एटीन प्लस ट्वेल्व कितने हो गए, थर्टी। तो थर्टी नंबर्स में, थर्टी नंबर्स में यहाँ पे सिक्स, थ्री और जीरो आए हैं, तो बाकी टू आएंगे। तो फोर्टी एट माइनस थर्टी कितना हो गया, एटीन। तो एटीन नंबर्स में यहां पे टू एटीन टाइम्स आया होगा, यहां पे टू एटीन टाइम्स आया होगा, यहां पे टू, यहां पे टू, यहां पे टू कितनी बार आया होगा, eighteen times, eighteen times, eighteen times ही आया होगा, एटीन टाइम्स ही आया होगा, है ना, एटीन टाइम्स ही आया होगा। अच्छा एक और चीज है, एक बार वेरिफिकेशन कर लो, इन सब का जोड़ फोर्टी एट होना चाहिए क्या, कितना होना चाहिए? <clears throat> हाँ नहीं, नहीं फोर्टी एट नहीं होना चाहिए, बड़ा जबरदस्त। इनका जोड़ देखो कितना हो रहा है, इनका जोड़ eighteen, eighteen, thirty six, seventy two, seventy two और twenty four divide by two fit, क्योंकि दो दो है ना भाई, तो अपने क्रॉस चेक कर लिया, कैलकुलेशन में गलती नहीं कर रहे अपन, ठीक। तो अब क्या कर देंगे अपन, अपन कर देंगे फाइनल आंसर लिख देंगे, अपन बोलेंगे इसमें जोड़ दो आप, इसमें जोड़ दो आप, देखो एटीन बारी दो आया है इन सब जगहों पे, है ना, एटीन बारी दो आया है इन सब जगहों पे, और ट्वेंटी फोर टाइम्स दो आया है इस वाली पोजीशन पे। ये जो कैलकुलेशन अब होगी ये हमारा फाइनल आंसर हो रही होगी। समझ में आ रही बात आपको? ठीक है, तो इस कैलकुलेशन को करें तो फाइनली हम बोल सकते हैं कि ये कितना हो गया आपका वन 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 वन, तो ये one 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 into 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 nine six जा फिफ्टी फोर, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, एट टू जा thirty six plus seventy two plus thirty six plus forty eight into ten की पावर फोर। ठीक है, इस कैलकुलेशन के बाद जो आंसर आएगा वो फाइनल आंसर होगा। थोड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी आपको। समझ में आ रही है? मैंने अलाइक और जीरो दोनों ही ले लिए, अब सामने वाला और क्या कर सकता है वेरिएशन, इससे ऊपर तो वेरिएशन कर नहीं सकता। समझ में आई बात आपको? तो ये प्रॉब्लम अगर आपको करना आ गया तो आपको कंप्लीट सोचना आ गया है। लिखना चाहो तो लिख लो सोल्यूशन को, है ना। यहाँ पे आपकी थिंकिंग जो है वो कंप्लीट हो गई है।